किडनी की बीमारी आज आम हो गई है। आज देश और दुनिया भर में कई लोग किडनी की समस्या से जूझ रहे हैं। अगर हम दुनिया भर में इस समस्या से जूझ रहे लोगों की बात करें तो पूरे विश्व में लगभग पचासी करोड़ लोग इस किडनी की समस्या से परेशान हैं और वो अपनी इस परेशानी को कम करने के लिए तरह-तरह के उपायों को भी आजमा रहे हैं। उन्हीं उपायों में से एक का नाम है Kidney Dialysis, जिसे कि अक्सर किडनी फेलियर मरीजों के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। हालांकि Kidney Dialysis से कई लोगों में इसके साइड इफेक्ट्स को भी देखा गया है, साथ ही उन्हें कई अन्य शारीरिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ा है। किडनी की बीमारी में आपको dialysis न कराना पड़े, उसके लिए एक अच्छे diet चार्ट को फॉलो करना बेहद ज़रूरी है। इसके सेवन से काफ़ी हद तक किडनी की परेशानी को कम किया जा सकता है। आज के इस वीडियो में हम किडनी रोग में खाए जाने वाले कुछ बेहद ही ज़रूरी फूड्स की चर्चा करेंगे और जानेंगे कि Kidney Dialysis से बचने के लिए आपको क्या खाना चाहिए। अगर आप भी किडनी से जुड़ी किसी भी समस्या से परेशान हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Stop Kidney Dialysis को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब अगर बात की जाए उन फूड्स की जो आपको Kidney Dialysis से बचाने में मदद कर सकते हैं, तो उसके लिए इस बात को जानना ज़रूरी है कि कौन सा फूड आपकी किडनी की समस्या के लिए खराब हो सकता है। तो अगर हम बात करें उन फूड्स की जिनका सेवन आपकी किडनी की समस्या में नहीं करना है, तो किडनी की समस्या में आपको protein, sodium और पोटेशियम से भरपूर फूड्स का सेवन नहीं करना है, क्योंकि ये सारे न्यूट्रिएंट्स आपकी किडनी की समस्या के लिए खराब माने जाते हैं। पोटेशियम, sodium और protein से भरपूर फूड्स की बात करें तो आपको दूध से बने किसी भी प्रोडक्ट को खाने से परहेज करना है। साथ ही चिकन, अंडा और किसी भी तरह के नॉनवेज आइटम को खाने से भी दूर रहना है। इसके अलावा आपको हरी पत्तेदार सब्जियां और बाजार में मिलने वाले फास्ट फूड आइटम्स को भी नहीं खाना है। साथ ही नमक के सेवन और चीनी के इंटेक को अपनी diet से अलग रखना है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि हमने तो बहुत सारे फूड आइटम्स को आपकी किडनी के लिए खराब बताया है, तो आखिर आप किन फूड्स को खाकर अपनी किडनी की समस्या में आराम पा सकते हैं? तो उसके लिए हम आपको बता देना चाहते हैं कि अगर आप एक किडनी के मरीज हैं तो आप गेहूं की बनी रोटियों को अपनी diet में शामिल कर सकते हैं। साथ ही मूंग की दाल को थोड़ी मात्रा में लेकर अपनी diet का हिस्सा बना सकते हैं। इसके अलावा अगर हम किडनी रोग में खाई जाने वाली सब्जियों की बात करें तो उसके लिए आप लौकी, तोरई, परवल, करेला, कद्दू, शिमला मिर्च और प्याज जैसी सब्जियों को खा सकते हैं। अब बात करें अगर फलों की तो उसके लिए आप रसबेरी, क्रेनबेरी, जायफल और सेब जैसे फलों को अपनी diet का हिस्सा बना सकते हैं। तो अगर आप अपनी किडनी की समस्या को कम करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा बताए गए इन टिप्स को ज़रूर फॉलो करें।
साथ ही किडनी के सही ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।